जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका। आज हमारा जो टॉपिक है वो अहिल्याबाई होल्कर है और यह मध्य प्रदेश के जनरल स्टडी से संबंधित या विषय से संबंधित टॉपिक है। चलिए देखते हैं अहिल्याबाई होल्कर के बारे में। तो गाइस, अहिल्याबाई होल्कर के बारे में कई तरह की बातें प्रचलित है या स्टोरी प्रचलित है कि उन्होंने सुशासन की स्थापना की थी, वह एक महान शासिका थी, उन्होंने कैसे वेलफेयर स्टेट की स्थापना की। ठीक है गाइस, वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में भी उन्होंने कई काम किए। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत उनके बचपन से ही करते हैं कि कहाँ उनका जन्म हुआ था, कैसे उनका विवाह होलकर वंश में हुआ और होलकर वंश में किस तरह उनके साथ कई टर्निंग पॉइंट्स आए लाइफ में, जीवन में कई ऐसे मोड़ आए। ठीक है, तो उन सभी के बारे में हम शुरू करते हैं। तो अगर इनके बचपन की या जन्म की बात करें तो ये महाराष्ट्र के अहमदनगर के चौंडी गांव में 31 मई 1725 में इनका जन्म हुआ था। जन्म इनका एक साधारण परिवार में ही हुआ था गाइस, ठीक है, और इनके पिता का नाम मानकोजी था। ठीक है, एक बार यहाँ से होलकर वंश के जो संस्थापक है मल्हार राव होलकर का यहाँ से इस गांव में यहाँ पर ठहरना हुआ। मल्हार राव होलकर मराठा साम्राज्य के एक महान सरदार भी थे और पेशवा बाजीराव के एक विश्वसनीय भी थे। ठीक है गाइस, तो उनका अहमदनगर के इस गांव में एक बार रुकना हुआ और यहीं पर वह अहिल्याबाई होलकर, जो कि उस समय एक बहुत ही छोटी उम्र की बालिका थी, लगभग 8 वर्ष के आसपास, कई लोगों से वो उनकी चर्चा सुनी, किस तरह की वो एक तेज, चंचल और कई कलाओं में संपन्न कन्या थी और उन्हीं सब चीज़ों से प्रभावित होकर ये सीधे मल्हार राव होलकर थे, इनके पिता मानकोजी के पास गए और अपने पुत्र खंडेराव के लिए इन्होंने अपना प्रस्ताव रखा। मानकोजी शिंदे जल्दी ही उस प्रस्ताव के लिए रेडी हो गए या मान गए और फिर कुछ समय बाद अहिल्याबाई होलकर का विवाह खंडेराव के साथ संपन्न हुआ। ठीक, खंडेराव की अगर बात की जाए तो गाइस वो एक महान जो हैं मराठा जो सरदार हैं उनके पुत्र थे, परंतु उनके अंदर एक शासन के प्रति जो एक राजकुमार की एक जो लगाव या उनके प्रति जो कार्य रहते हैं उस तरह के उनके विचार नहीं थे। वो एक विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे और राजकाज के राजकाज के कार्यों से दूर रहते थे। परंतु विवाह के बाद उनके व्यक्तित्व में धीरे धीरे परिवर्तन हुआ और परिवर्तन अहिल्याबाई के प्रभाव के कारण ही हुआ था। ठीक है, तो कैसे अहिल्याबाई ने कैसे उनके अंदर गौरव को जमाया, तो ये एक पर्सनालिटी इफेक्ट था। ठीक है, अहिल्याबाई का इफेक्ट था। वो एक काफ़ी तेज महिला थी और काफ़ी चंचल थी, काफ़ी इन सब चीज़ों को संवेदनशील रूप में देखती थी। इन्हीं का प्रभाव जो है वो खंडेराव पर पड़ा और धीरे धीरे वो राजकाज के कार्यों में संलग्न होने लगे, इंटरेस्ट लेने लगे। इससे काफ़ी प्रभावित मल्हार राव होलकर भी हुए और उन्हें इसी कारण वो काफ़ी चतुर और एक अहिल्याबाई होलकर का काफ़ी सम्मान करते थे। ठीक है गाइस, विवाह के कुछ वर्ष उपरांत ही 1745 में अहिल्याबाई ने एक पुत्र को जन्म दिया 1745 में, जिसका नाम मालेराव रखा गया और उसके तीन वर्ष उपरांत ही उन्होंने एक कन्या को जन्म दिया जिनका नाम मुक्ताबाई रखा गया। ठीक है, तो ये जो फोटो देख रहे हैं अहिल्याबाई का और ये मल्हार राव होलकर का है। ठीक है गाइस, पुत्री के जन्म के कुछ वर्ष उपरांत ही सत्रह सौ चौवन में लगभग इनके पति का कुंभेर के युद्ध में निधन हो गया। ये एक युद्ध था मराठाओं का जिन्होंने यहाँ पर हमला किया था और इसमें इनका निधन हो गया था कुंभेर के युद्ध में, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यहीं से इनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आता है। चूँकि इनके पति के मृत्यु के बाद यह निश्चित निश्चय कर चुकी थी कि इन्हें सती होना है, परंतु इनके ससुर द्वारा काफ़ी अधिक समझाने के बाद इन्होंने अपने विचार में परिवर्तन किया और इन्होंने उस सत्रह सौ चौवन के बाद धीरे धीरे वह उनकी बात मान भी गई और उन्होंने राजकाज के कार्यों में इंटरेस्ट लेना शुरू किया। साथ ही सैन्य और कूटनीतिक मामलों में भी उन्होंने इंटरेस्ट लेना शुरू किया। चूँकि यह एक बहुत ही तेज और प्रभावशाली व्यक्तित्व की महिला थी तो जल्दी ही इन्होंने सारी चीज़ें सीखना या काफ़ी कुछ सीख भी रखा था, परंतु सत्रह सौ चौवन के बाद उसमें तेज़ी आती है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट शुरू करते हैं। मीन्स नेक्स्ट इसके आगे क्या हुआ, कुछ वर्षों तक सत्रह सौ चौवन से लगाकर छाछठ तक इन्होंने एक आ, बहुत ही तेज़ी से सभी कूटनीतिक, प्रशासनिक, अर्थशास्त्र संबंधी सभी कार्यों को तेज़ी से सीख लिया अहिल्याबाई होलकर ने। ठीक है, और कई बार तो मल्हार राव होलकर के साथ यह युद्ध में भी जाया करती थी। जब वो अनुपस्थित रहते थे तब ये उनकी अनुपस्थिति में राजकारण के संपूर्ण कार्य अहिल्याबाई होलकर ही देखा करते थे। ठीक है गाइस, तो इनकी काफ़ी महत्वपूर्ण ट्रेनिंग हुई थी इन सालों के दौरान सत्रह सौ चौवन से छाछठ के बीच। परंतु सत्रह सौ छाछठ में एक दुखद घटना होती है और मल्हार राव होलकर की मृत्यु हो जाती है। ठीक है गाइस, तो मल्हार राव होलकर की मृत्यु के बाद मल्हार राव होलकर की मृत्यु के बाद इन्हें काफ़ी सेकंड टर्निंग पॉइंट होता है इनके जीवन का, काफ़ी धक्का लगता है और परेशान और चिंतित भी होती है। और उसके ही एक वर्ष उपरांत ही इनके बेटे का भी निधन हो जाता है। बेटे के बारे में भी एक स्टोरी प्रचलित है यहाँ पर कि कैसे इनकी मृत्यु हुई, कई अलग तरह की विचार यहाँ पर इतिहास में दर्ज है गाइस। ठीक है, तो वो हम आगे देखेंगे। एक साथ दो घटनाएं घटी जिसके कारण सेकंड टर्निंग पॉइंट था इनकी लाइफ का, क्योंकि इसके बाद अब संपूर्ण राजकाज का जो कार्य है वो इन्हीं के हाथ में आना था। ठीक है, इन्होंने बड़ी मुश्किल से अपने जीवन को वापस संवारा, स्टेबल कंडीशन में आई और राजकाज का कार्य देखना शुरू किया जनता के कल्याण के संदर्भ में। ठीक है, शासन की बागडोर संभालते ही सबसे बड़ी जो चुनौती थी इनके सामने वो थी राज्य में काफ़ी ज़्यादा अशांति फैल चुकी थी, उपद्रवी या उपद्रव होने लगे थे जिससे ये काफ़ी चिंतित होने लगी थी। तभी इन्होंने अपने सभी प्रमुख सरदारों की बैठक बुलाई और उसमें घोषणा की कि जो भी यह उपद्रव को शांत कर देगा उससे मैं अपनी बेटी का विवाह कर दूंगी, मुक्ताबाई का। ठीक है, उसमें एक कुशल सरदार भी थे यशवंतराव नाम के, उन्होंने यह जिम्मेदारी ली और जल्दी ही राज्य में शांति की स्थापना करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसी से प्रभावित होकर जो कि इन्होंने घोषणा भी कर रखी थी कि अपनी बेटी की शादी कराएगी, तो वो उन्होंने करा दी यशवंतराव के साथ। ठीक है गाइस, ये एक महत्वपूर्ण सरदार थे। ये जो किला देख रहे हैं ये आप महेश्वर का किला देख रहे हैं, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। ठीक है गाइस, अहिल्याबाई ने अहिल्याबाई ने शांति स्थापना के बाद या इसके आसपास ही इन्होंने एक इनको एक सेनापति की भी आवश्यकता थी, तो इनके लिए एक उत्तम सेनापति इन्हीं के परिवार और मल्हार राव होलकर के विश्वसनीय तुकोजीराव होलकर थे, जो कि इन्हें माता के समान मानते थे। उन्हीं को इन्होंने अपना सेनापति नियुक्त किया और शासन जो टैक्स वसूल करने, चौथ वसूल करने का जो काम होता है वो भी उन्हें ही सौंप दिया। ठीक है गाइस, ये काफ़ी अधिक विश्वसनीय थे मल्हार राव होलकर और इनके भी, और इन्होंने काफ़ी प्रभावशाली और कुशलतापूर्वक इन्होंने जो जिम्मेदारी दी गई थी उन्होंने संभाली भी। ठीक है, राजमाता ने मालवा क्षेत्र में अब जब शांति स्थापना हो गई, एक कुशल सेनापति इनका मिल गया इनको, तो इन्होंने तेज़ी से इस राज्य के महत्व को समझा और उस क्षेत्र में विकास की तेज़ी से विकास कार्य को संपन्न किया। सबसे पहले इन्होंने सड़कें जो कि बहुत ख़राब थी, जो कि अगर व्यापार भी स्थापित करना है तो सड़कें का होना बहुत महत्वपूर्ण है, इसी को देखते हुए पूरे मालवा क्षेत्र में इन्होंने सड़कों का जाल बिछवा दिया। परंतु एक चुनौती इनके सामने अभी भी थी, जो कि राजधानी की सुरक्षा को लेकर थी। उस समय राजधानी जो थी ये इंदौर ही थी और इंदौर के आसपास कई इनके शत्रु थे जो इन पे अब आक्रमण करना चाह रहे थे। ठीक है गाइस, परंतु इन्होंने बड़ी ही कुटिलता और कूटनीतिक निर्णय लेते हुए अपनी राजधानी को महेश्वर स्थापित करने का निर्णय ले लिया, क्योंकि महेश्वर एक कई दृष्टिकोण से सुरक्षित था। अब ये अपने आप को शिव भक्त मानती थी और ये नर्मदा को भी अति प्रेम करती थी। नर्मदा नदी के किनारे अपनी राजधानी बसाना चाहती थी, इसलिए कई दृष्टिकोण से इन्होंने महेश्वर में राजधानी को स्थापित करने का निर्णय लिया। गाइस, सत्रह सौ तीस बत्तीस के आसपास जब मल्हार राव होलकर ने इंदौर राज्य की स्थापना की थी, उसके बाद से ये पहली बार राज, राजधानी परिवर्तन हुआ था। ठीक है गाइस, और यह एक बहुत ही कुटिलता या फिर बहुत ही सूझबूझ का निर्णय था अहिल्याबाई होलकर का। अहिल्याबाई होलकर ने जो सबसे महत्वपूर्ण काम किए वो है इनके वुमन एम्पावरमेंट को लेकर। वुमन के लिए इन्होंने लगभग हर क्षेत्र में उनका समग्र जो है महिलाओं का समग्र विकास हो सके, ऐसे सभी महत्वपूर्ण निर्णय अहिल्याबाई होलकर द्वारा लिए गए। जैसे कि महिलाओं को न्याय देना, महिलाओं के न्याय के प्रति अति संवेदनशील थी। महिलाओं का अगर कोई शोषण करता था तो उसे कठोर दंड देती थी। महिलाओं की शिक्षा के लिए कुछ उस समय शिक्षा इतनी प्रचलित नहीं थी महिलाओं में, परंतु इनकी रानी के होने के बाद उन्होंने तेज़ी से महिला शिक्षा के कार्यक्रम को चलाया।
इनका मानना था कि जब तक महिला आर्थिक रूप से सशक्त नहीं होगी, ना तो उनको न्याय मिल पाएगा, ना ही उनका कल्याण हो पाएगा, ना ही वो सशक्त हो पाएगी। तो सबसे पहले इन्होंने वहाँ पर महेश्वर में बुनकर उद्योग की स्थापना की, जो आज भी फेमस है महेश्वर को बुनकर उद्योग के नाम से या फिर वहाँ की साड़ियों के लिए फेमस है। तो गाइस ये जो है महारानी ने महिलाओं को सशक्त करने के लिए वहाँ पर बुनकर उद्योग की स्थापना की थी, ताकि हर महिला आर्थिक रूप से सशक्त हो सके। शिक्षा की बात की, शिक्षा के लिए कार्य किया, उनको आर्थिक रूप से सशक्त करने के लिए कार्य किया। ठीक है गाइस, यहाँ तक कि वो महिलाओं को सैन्य टुकड़ी भी बनाई थी, जिसमें 500 महिलाएं थी, 500 महिलाओं की एक टुकड़ी बनाई थी। तो आप देख सकते हैं किस तरह महिलाओं के प्रति चिंतित थी और किस तरह महिलाओं के लिए इन्होंने समग्र विकास के सभी महत्वपूर्ण कार्य किए। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। तो ये बात मैं बता ही चुका हूँ कि लड़कियों की शिक्षा को बहुत महत्व देती थी ये। ठीक है, आर्थिक रूप से सशक्त करने के लिए भी ये काफ़ी चिंतित और उन्हें किया भी सही। अत्यंत न्यायप्रिय थी। ठीक है, एक बार बेटे से गलती हो जाने के कारण उसे उसे भी सज़ा दी, मतलब ऐसा नहीं कि ये राजकुमार है तो इसे सज़ा नहीं दी जाए, उसे भी सज़ा दी। यहाँ पर एक कहानी भी प्रचलित है कि इन्होंने इनके पुत्र द्वारा कुछ ऐसी गलती कर दी गई थी जो कि महिलाओं के प्रति थी, तो उन्हें हाथियों से कुचलवा दिया था। पर ये एक जनश्रुति है, वहाँ पर महेश्वर में प्रचलित है। इतिहास में इनकी मृत्यु का कारण जो है, मालेराव की मृत्यु का कारण वो स्वास्थ्य कारण को माना जाता है। ठीक है, एक कुशल प्रशासक तो थी ये, कूटनीतिक भी थी। कैसे, आइए देखते हैं कि इन्होंने ये युद्ध में विश्वास नहीं करते थे ज़्यादा, युद्ध वगैरह में इनका उद्देश्य यही था कि महिलाओं का कल्याण किया जाए, राज्य को सशक्त बनाया जाए, ठीक है, वेलफेयर वर्क किए जाए, धार्मिक कार्य किए जाए, परंतु युद्ध के लिए भी ये तैयार रहते थे। मतलब अपनी जो सेना थी उनका जो प्रशिक्षण है वो इन्होंने यूरोपीय पद्धति पर करवा रखा था, क्योंकि ये ऐसी कोई चुनौती आने के लिए उसके लिए भी तैयार रहना चाहते, पर अनावश्यक युद्ध नहीं चाहते थे। ठीक है, तो एक समझदार राजा का ही ये एक तरह का विचार हो सकता है। ठीक है, राज्य का विस्तार तो इन्होंने किया, पर राज्य का विस्तार भी इन्होंने स्टेप बाय स्टेप किया। जैसे सबसे नीचे ग्रामीण, तहसील और जिले लेवल पर प्रशासनिक इकाइयों को स्थापित किया। उन इकाइयों के लिए एक प्रशासन की भी स्थापना के साथ में न्यायालय को भी स्थापना उन्होंने निचले लेवल से ऊपर लेवल तक करी। न्याय की व्यवस्था ऐसी थी कि ग्रामीण क्षेत्र में भी व्यक्ति न्याय के लिए गुहार लगा सकता है न्यायालय के माध्यम से, उससे ऊपर तहसील और जिलों के माध्यम से। तो वहाँ पर जो सुनवाई करता था वो मंत्री करता था। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति उस निर्णय से संतुष्ट नहीं है तो गाइस ये जो है मंत्री, ये महारानी से भी अपील कर सकता था व्यक्ति। ठीक है गाइस, तो न्याय के प्रति अत्यंत संवेदनशील थी महारानी। आगे बढ़ते हैं। रानी अहिल्याबाई ने भारत में कई निर्माण कार्य करवाए और ये सभी खासकर धार्मिक थे। ठीक है, जैसे उत्तर से लगाकर दक्षिण और पूर्व से लगाकर पश्चिम में अनेक मंदिर, धर्मशालाओं, ठीक है, धर्मशालाओं का निर्माण करवाया, घाट, कुएं, बावड़ियों आदि का निर्माण कराया। साथ ही कुछ महत्वपूर्ण मंदिरों का निर्माण कराया, जैसे काशी या वाराणसी का मंदिर, सोमनाथ का मंदिर, ये सब महत्वपूर्ण मंदिर है गाइस, ठीक है, जिनका निर्माण अहिल्याबाई ने करवाया था। इसके अलावा जैसे हरिद्वार, द्वारका, बद्रीनाथ, रामेश्वर, जगन्नाथपुरी इत्यादि स्थानों पर भी इन्होंने मंदिर और घाट और धर्मशाला, बावड़ी जैसे चीज़ों का निर्माण करा था। साथ ही ये विद्वानों के संरक्षण में विश्वास करते थे, उन्हें संरक्षण प्रदान करते थे, उनके वाद विवाद के लिए व्यवस्था है और उनके लिए चिंतन मनन के लिए भी, प्रवचन के लिए भी व्यवस्था करवाते थे। अत्यधिक धार्मिक व्यक्तित्व की महिला थी, ठीक है। इनका शासनकाल जो है लगभग तीस वर्षों का रहा है और तीस वर्ष में ही इन्होंने वह सभी कार्य किए जिसके कारण इनकी एक कोई भी व्यक्ति जब विश्लेषण करेगा तो आराम से कह पाएगा कि इन्होंने एक महत्वपूर्ण सुशासन या गुड गवर्नेंस की स्थापना की थी अपने राज्यों में। क्योंकि एक गुड गवर्नेंस का मतलब होता है कि सभी क्षेत्रों में महत्वपूर्ण इकाइयों की स्थापना करना प्रशासन के स्तर पर, महिलाओं के लिए और गरीब वंचित के लिए समान न्याय की व्यवस्था, ठीक है, उनके लिए कल्याणकारी कार्यक्रम करना, कार्य करना। तो ये आज से तीन सौ साल पहले एक बहुत ही विचित्र प्रकार की व्यवस्था थी जो इन्होंने दी थी। इसी के लिए इनके शासनकाल को गुड गवर्नेंस कहा जाता है। लगभग हर क्षेत्र में इन्होंने काम किया, प्रशासन, शासन, प्रशासन, सैन्य, कूटनीतिक, ठीक है, साथ ही राज्य की जनता के लिए, इसलिए गुड गवर्नेंस कहा जाता है। ठीक है गाइस, महिलाओं के लिए भी एक क्वेश्चन आ सकता है कैसे वुमेन एम्पावरमेंट किया, तो महिलाओं के सभी कार्य हम गिना देंगे, शिक्षा, सैन्य, आर्थिक सशक्तिकरण, ठीक है, और उनके न्याय के प्रति चिंतन, ये सब हम ही दिखाएंगे इसमें, ठीक है। साथ ही ये क्यों एक महान शासिका थी और क्यों ब्रिटिश इतिहासकार इनकी तुलना यूरोप की महारानियों से करते हैं। तो गाइस आज से तीन सौ साल पहले यूरोप में भी इस तरह महारानियाँ थी और उन्होंने भी इस तरीके वेलफेयर काम किए थे। इवन मेरा तो यह मानना है व्यक्तिगत रूप से कि यह एक भारत जैसे देश में जहाँ पर इस तरह इतनी शिक्षा और उस तरह के विचार नहीं थे, तब इन्होंने इस तरह की समग्र विकास और राज्य के कल्याण के लिए काम किया, तो उनसे भी महान उनको दर्जा दिया जाना चाहिए। ठीक है गाइस, अंततः तीस सालों के पश्चात तेरह अगस्त सन सत्रह सौ पचानवे को इनकी मृत्यु हो गई अहिल्याबाई होलकर की, ठीक, और उसके बाद तुकोजी ने शासन संभाला, ठीक है। तो ये इनके शासन की एक संपूर्ण स्टडी थी या डिस्कशन था, जिसके बारे में अक्सर क्वेश्चंस भी आते रहते हैं। जैसे अहिल्याबाई होलकर के बारे में भी थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, मल्हार राव होलकर के बारे में आ सकता है, महेश्वर के किले में बारे में आ सकता है। तो महेश्वर का जो किला था वो इनके शासनकाल में ही कंप्लीट निर्माण हुआ है और वो अहिल्याबाई नहीं करवाया था सुरक्षा के दृष्टिकोण से, ठीक है। गुड गवर्नेंस में आपको बता चुका हूँ, महिलाओं के लिए उनके कार्य आपको बताने चाहिए, क्यों एक कुशल प्रशासक और कूटनीतिक थी इसके बारे में भी बताना चाहिए, ठीक है गाइस। तो ये हमारा लेक्चर कंप्लीट है। अगले लेक्चर में हम रानी दुर्गावती के बारे में डिस्कशन करेंगे। और जुड़े रहिए इस वीडियो लेक्चर सीरीज से। आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर वीडियो लेक्चर पसंद आया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए। और आप इसमें कमेंट में ये भी बता सकते हैं कि वीडियो में क्या पसंद आया और क्या आपको कोई डाउट है तो उन्हें भी आप लिखें, उनका जवाब दिया जाएगा। ठीक है guys, thank you very much.